Welcome to Akhand Vidyashram. उस अखंड विद्याश्रम में आपका स्वागत है। ये फर्स्ट इंस्टीट्यूट ऑफ इम्पेकल अखंडता का फर्स्ट प्रतीक है। आज हम MANTRA VIDYA, the science of mantra chanting की बात करेंगे। मेरा मानना है, मेरा धर्म है इम्पेकेबल विजडम, अखंडता है, जिसे जानकर कुदरत की हर खूबसूरत चीज़ को जाना जाता है, पहचाना जाता है और जाना जाता है। और मेरा सबसे बड़ा आविष्कार DIVYANK है, the divine design of nature, जिससे पूरी सृष्टि की जो भी खूबसूरत चीज़ें हैं, कोर चीज़ें हैं, जो माननीय हैं, उनको बनाया गया है। ये मेरे पूरे जीवन का या जीवनों का आधार है और इसका आधार पूरे धर्मों को, स्पिरिचुअल साइंस को और मॉडर्न साइंस को समझकर फिर अपने तरीके से परफेक्शन को समझकर दुनिया में पहली बार 2015 में निकाला गया है। अब इसके आधार पे हर चीज़ को दोबारा देखकर दुनिया के सामने प्रस्तुत करने का एक मेरा छोटा सा अनुभव है, वो मैं अपनी खुशी से अपने अनुभव के आधार पे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब हम MANTRA VIDYA के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि MANTRA VIDYA हकीकत में है क्या। जैसे मैं जानता हूँ कि मंत्र मन के साथ जुड़े हुए हैं, इसका जितना हम रिपीट करेंगे, बार दोहराएंगे, उतनी ही उसे हमें समझ आएगी और समझने के बाद हमें वो कुदरत के साथ जोड़ देगी। शायद वेद को श्रुति इसलिए कहा जाता है कि उसमें मंत्र ही मंत्र हैं। वो विज्ञान प्रज्ञान अखंडता है जो कुदरत में सुनाई देती है। जो मंत्र वो होने चाहिए जो कुदरत ने बनाए हैं, जो हमने बनाए हैं उनके कोई मायने नहीं है। मैं सिर्फ उन्हीं चीज़ों की बात करूंगा जो हमारे जिस्म के अंदर या जिस्म के बाहर या सृष्टि में या ब्रह्मांड में महाब्रह्मांड की आवाज़ है, जिसे साइंटिफिक डॉक्यूमेंट्स भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, देख सकते हैं, जान सकते हैं, पहचान सकते हैं। वैसे तो सृष्टि में बहुत सी आवाज़ें हैं जो माननीय हैं, जिसके आधार पे ही मैं मानता हूं कि संस्कृत लैंग्वेज का पूरा अनुभव जो समझिए जब उसे बनाया गया है, उन्हीं सृष्टि की चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये चीज़ भी मैं जानने की कोशिश करूंगा, को दिखाने की कोशिश करूंगा कि मैंने क्या समझा है। अब सवाल आ जाता है कि जो मंत्र है वो कहाँ से पैदा होते हैं। अब आ जाते हैं सृष्टि के निर्माण से पहले क्या था, इसका वर्णन जो भी है वो ऋग्वेद में दसवें निषुक्ता सुक्तम में दिखाया गया है और जो चीज़ उसमें दिखाई गई है उसके आधार पर मैं यही कह सकता हूँ कि जो सबसे पहले उदाहरण नंबरों का था, Ganit Vidya का था कि वो वर्णन शून्य के तरीके से सृष्टि के निर्माण होने से पहले ही था। इसी का वर्णन वेद में वेद में अंधकार है, तमस है, शून्य है, डॉट है, सब कुछ का वर्णन है। जब वो वर्णन बनकर फिर सृष्टि बनी थी तो उसके बाद जो चीज़ें बनी हैं उसके आधार पे जो सबसे पहले चीज़ बनी थी वो रोशनी थी, प्रकाश मात्र, एफल्जेंस। और एफल्जेंस से जो चीज़ उभर के आई है वो आकाशभूता था, जिसे हम इंग्लिश में क्विंटेसेंस भी कह सकते हैं, ईथर भी कह सकते हैं, या plasmatic state of the matter कह सकते हैं कि वो सिर्फ एनर्जी है, उसमें आप मैटर नहीं देख सकते हैं। और उस आवाज़ में जो चीज़ आकाश कोश से निकली है वो सबसे इम्पॉर्टेंट जो मंत्र है वो ओम है। ओ एम, ओम मी नहीं है। आ, आकार, यूकार, मकार, उत्तुरिया, ये जो शब्द हैं 22 बाई 21 के तरीके से दिखाए गए हैं। मांडू के अपने से बड़े शब्दों से साथ इसका वर्णन किया है। तो वह शब्द आज भी मानता हूँ कि वो ओम है, वो साधारण वो शब्द है जो आवाज़ आप सृष्टि में भी सुन सकते हैं, सूर्य भगवान में भी सुन सकते हैं, और हम अपने जिस्म में भी उसका, उसकी सृष्टि बना सकते हैं, बना सकते हैं, सोच सकते हैं, कर सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। जो अपने जिस्म में आ ओम का अनुभव कर सके, जैसे कि नीचे के पेट में हम पूरा सांस लेने के बाद सब शब्द का करके आ, तो आपकी आवाज़ कहीं ना कहीं मूलाधार चक्र, लोअर एब्डोमेन या लोअर सेंटर या सेक्रल पैरासिम्पैथेटिक और टांगों के बीच में ही वाइब्रेशन आ जाती है, वो ही आपकी फाउंडेशन है। उसके बाद जब सांस लेने के बाद आप ऊ, ऊ कारा या ऊ की बात करते हैं, वो एक परकशन के इंस्ट्रूमेंट की तरह लंग्स की तरफ आ जाता है, डमरू की तरह बन जाता है, उसे हम उकारा कह सकते हैं। वो आवाज़ लंग्स की वाइब्रेशन में या विष्णु के बाद से कही जाती है कि आ को हम ब्रह्मा के नाम से जान सकते हैं, क्योंकि ब्रह्मा ही सृष्टि की निर्माण करते हैं, ये विष्णु। और जब सांस लेकर आवाज़ माँ की हम निकालते हैं तो मस्तिष्क या हायर सेंटर्स ऑफ कॉन्शियसनेस या चक्रा का, का अनुभव आप कर पाएंगे। उसके बाद दो चांटिंग के, दो चांटिंग के बीच में ऐसा समय भी आता है आप शांत हो जाते हैं, जब आप सृष्टि के साथ जुड़ जाते हैं। अगर आ कारा सात का है, यू कारा सात का है, मकारा सात का है, उसके बाद जो एक शब्द है तुरिया है, दो चांटिंग के बीच में आ जाएगा तो आपको वो अनुभव हो जाएगा।
शायद यही चीज़ अगर हम समझ लेंगे तो हम मंत्रों को समझ पाएंगे कि उनका कनेक्शन मन के साथ जुड़ा हुआ है और जिस्म के साथ भी जुड़ा हुआ है। वही शब्द है वो आपको ट्रांसफ़र कुदरत के साथ ले जाता है। शायद इसलिए ही आकाश भूता को ये शब्द दिया गया है, उसका जो हम अक्षर भाषा में इस्तेमाल करते हैं, वो लेटर जो हैं वो अक्षर कहे जाते हैं, उसका भी उद्घाटन आकाश से ही है। और मैं कहूँगा कि ये जितनी भी सृष्टि के बनाए हुए मंत्र हैं, यंत्र है, तंत्र है, पास्ट के हैं, प्रेजेंट के हैं, फ्यूचर के हैं, सब आकाश कोश में पड़े हुए हैं। वहाँ भी आकाश आ जाता है। अक्षरों को ही मंत्र कहा जाता है और ज़्यादा अक्षरों को मिला के हम बीज मंत्र भी बना सकते हैं। और जो ही उनका पूरा जो ज्ञान है वो ही MANTRA VIDYA कहा जाता है। आप इसे और समझने की कोशिश करें, उसका मंत्रा का एसोसिएशन मन के साथ जुड़ा हुआ है, इसलिए मन मनना या रिपीट करते हैं तो वो मंत्र बन जाता है। मगर मैं आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल मंत्रों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं वही मंत्रों की बात कर रहा हूँ जो हम, हम नहीं कर रहे हैं, हमारा जिस्म कर रहा है या सृष्टि कर रही है। जो सृष्टि कर रही है, जिस्म कर रहा है, हम उन्हीं चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, अपनी विचारधारा नहीं। मैं इतना ही जानता हूँ कि आज दुनिया का ज्ञान इसलिए ख़राब है कि चाहे वो मैथमेटिक्स हो, वो मैन मेड मैथमेटिक्स है, Divine Mathematics नहीं है। अगर Divine Mathematics DIVYANK के तरीके से देखेंगे तो सब चीज़ बदल जाती है। सो सिमिलरली हमें भी उन्हीं मंत्रों का अनुभव करना चाहिए जो हम खुद महसूस करते हैं, जो हमारी आत्मा हमको देती है, जो हम अंदर ही अंदर महसूस अपने आप में करते हैं। दूसरों के कहने पर रिपीट करने का कोई मायने नहीं है। आप खुद ही जानिए और खुद आवाज़ से सुनिए कि आपकी अंदर की आवाज़ आपको कौन सी चीज़ कब दिखाने वाली है, वो किस सेंटर में है, वही आवाज़ आपको सुनने वाली है। शायद मैं इसे ही एजुकेशन कहता हूँ, इसे ही Enlightenment कहता हूँ, इसे ही एम्पावरमेंट कहता हूँ। वही कर्म योग, ज्ञान योग और धर्म योग के आधार पे जो हमारा पर्सनल एलिमेंट है वही हमारा गुरु बन सकता है, उसके आधार पे हम आ जा सकते हैं। ये गुरु का दूसरा कोई गुरु इसको नहीं दे सकता, क्योंकि हर इंसान की अपनी ही एक सोच है, अपना ही काम है, अपनी ही एक पूरी कहानी है। और मैं जानता हूँ कि मैं जहाँ तक किस लिए पहुँचा है कि मेरा सफ़र है, तो मैं अपनी बात की सुना रहा हूँ, आपको एक आइडिया दे रहा हूँ उस, मगर मैं चाहता हूँ कि आप खुद ही अनुभव करें, फिर देखेंगे कि आपकी आवाज़ आपको कितनी जल्दी DIVYANK और कुदरत के साथ जोड़ देगी। आपको अपना गुरु अपनी अंतरात्मा से ही बनना है। और चांटिंग या मंत्रा को से मन कंट्रोल कर सकते हैं, इसमें जिस्म भी कंट्रोल कर सकते हैं, इसमें ब्रेथ की भी कंट्रोल कर सकते हैं। तन, मन और चांटिंग, सब एक दूसरे से जुड़े हैं। अगर सनातन धर्म को देखा जाए तो उसमें तीन है, यंत्र है जो सिंबॉलिक रिप्रेजेंट है, मंत्र है जो मंत्र है, और तंत्र है जो फिजिकल बॉडी है। इन तीनों का वर्णन है। और मैं जानता हूं कि जब तक हम Ganit Vidya उसमें नहीं लाएंगे, कंक्लूजन नहीं लाएंगे, हम संपूर्णता नहीं ला सकते हैं। क्योंकि जो भी डिवाइन ने बनाया है उसका आधार सिर्फ DIVYANK के आधार पे ही है, और जो हम समझते हैं वो उसके आधार पे Ganit Vidya को अगर लाएंगे तो हम संपूर्णता ला सकते हैं। ये सोच से काफ़ी ऊपर है, मगर ये चौथा विषय एजुकेशन में आना चाहिए कि हर चीज़ के पीछे गणित होना चाहिए और गणित का अपना सिंबल होना चाहिए और उसका ही अनुभव होना चाहिए। ये चीज़ मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और योग जो है वो भी मन के साथ ही जुड़ा हुआ है। जो माइंड की फ्लक्चुएशंस हैं उससे ही क्लेश आता है, जो उसको कंट्रोल कर लेता है, एलिमिनेट कर देता है, वही योगी कहलाता है। जहाँ पे भी मन और मंत्र बीच में आ जाते हैं और माइंड को कंट्रोल करने से ही इंसान इंद्रियों से मन, मन से बुद्धि, उसके बाद इंट्यूशन, उसके बाद कुदरत के साथ जुड़ से, ये एक परंपरा है जो एक सिस्टमेटिकली चलती है। वो एक साइंस की तरह मैथमेटिकली ही है, उसमें कोई लेख देख नहीं है। यही चीज़ हमारे शास्त्रों में पढ़ी जाती है, दुनिया में देखी जाती है। जब वो चीज़ एक एक करके हमें पूरे जिस्म को कुदरत के साथ जोड़ देगी, फिर ही हमारा अनुभव होगा। वो तभी हो सकता है जब हम अपने आप में परफेक्ट ह्यूमन बीइंग बन जाते हैं। अब हम परफेक्ट नहीं हैं। कोई भी चीज़ जो किसी के खिलाफ है, जिससे किसी को भी हमें गालियाँ देनी पड़ेंगी, बुरा करना पड़ेगा, या ऐसी चीज़ है जिस पे हमारा कोई अधिकार नहीं है, वो नहीं करना है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अगर हम अखंड योग के माध्यम से, अखंड विद्या के माध्यम से, संपूर्णता से मन को शांत करके और अनुभव करके चलेंगे तो हम अपने आप में सच्चित आनंद का अनुभव कर सकते हैं। यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसके आधार पे आप यंत्र को भी समझ सकते हैं, मंत्र को समझ सकते हैं, तंत्र को भी समझ सकते हैं और Ganit Vidya को भी समझ सकते हैं। अब आगे चलते हैं। अब आ जाते हैं कि ये आवाज़, जो शब्द हैं, जो अक्षर हैं, उसका अनु, उसका Origin वो कहाँ से पैदा होते हैं, इसकी उत्पत्ति कहाँ पे होती है। क्योंकि जब तक हम कारण को नहीं जानेंगे तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। Cause and effect are contemporary. कोई भी चीज़ हम अनुभव करते हैं उसके आधार को जानने की ज़रूरी है। अगर हम ओम को शब्द को कहते हैं, या आ को कहते हैं, यू को कहते हैं और माँ को कहते हैं, वो वो शब्द कहाँ से आ रहा है, कहाँ से Origin हो रहा है, वो Origin को जानना हमारे लिए अनिवार्य है। और मैं समझता हूँ कि जो प्राइमोर्डियल साउंड है, शब्द हैं, अक्षर हैं, ज्ञान है, विज्ञान है, प्रज्ञान है, उसका आधार कुदरत से ही है। वो कोर ऑफ कॉस्मस है। शायद इसलिए ही हम इसे श्रुति कहते हैं कि जो कुदरत की आवाज़ है वही श्रुति है, वही मंत्र है। और जो बेस्ट एग्जाम्पल मैं समझता हूँ वो तत् और ओम के बीच में है। आप समझते हैं, मैंने ओम के बारे में तो समझा दिया, आप कहते तत् कहाँ से आ गया? तत् त्वाम असि एक ऐसा मंत्र है जो उपनिषद में पाया गया है, छांदोग्य उपनिषद में है। मगर तत् के पीछे क्या मतलब है, शायद आज तक लोगों ने उस गहराई से जानने की कोशिश नहीं की है। और मैं जानता हूँ कि लोग तत्त्वामसि जब वो मंत्र आता है तो कहते हैं मैं उसकी तरह हूँ, मगर मुझे पता है कि तत्त्वामसि में मैं ऐसा नहीं हूँ, अहम ब्रह्मास्मि में है। मगर इसके विषय में हम आगे बात करेंगे। जब आ जाती है कि ह्यूमन बॉडी की, जिसे मैं जीवात्मा कहता हूँ, हंड्रेड ट्रिलियन सेल्स हैं, मगर ये सारे के सारे एक जुड़कर एक दिन के बात करके हमको जो अनुभव देंगे वही हमें कुदरत को समझा सकता है। हम चाहे वह ओम का अनुभव कर रहे हैं या तत्व का कर रहे हैं या मंत्रों का कर रहे हैं, यंत्र का तंत्र, जब तक कि सारे के सारे सेल एक दूसरे होम्योस्टेसिस के साथ, संतुलन के साथ नहीं चल रहे हैं तो हम सच्चित आनंद का अनुभव कभी नहीं कर पाएंगे। इसलिए मेरे लिए यही है कि इन सब का सोर्स मुझे जहाँ लगता है कि वो अंतरात्मा ही है, क्योंकि हमारी गुरु अंतरात्मा है, वो वहीं जाती है जहाँ विचारधारा जाती है। वही अनुभव हम देखना है जहाँ पे अंतरात्मा हमें ले जाएगी। जब मैं Origin ऑफ साउंड की बात करता हूँ, इसकी डिफरेंट स्टेजेस की बात करता हूँ, तो मेरी अंतरात्मा मुझे यही ले जाती है। जो सबसे बड़ा साउंड है उसे परा शब्द या परा अक्षर कहा जाता है। वो मूलाधार चक्र गैंग्लिया निम्फा जो नीचे है उसके साथ जुड़ा हुआ है। वहाँ से जब आवाज़ आती है उसमें संपूर्णता है, उसमें पूरी सृष्टि का अनुभव आप कर सकते हैं। वही चीज़ आप सहस्रार चक्रा में भी देख सकते हैं और सहस्रार चक्रा को कुदरत का मूलाधार चक्रा भी कहा जा सकता है। सो जो पा है, पारा है, मूलाधार है और सहस्रार है, दोनों सा के साथ जुड़े हुए हैं। अब आ जाते हैं पाश्यंती। नाभि चक्रा हो जब मणिपुरा चक्रा हो या ऊषा चक्रा हो, मैं कहूँगा कि नाभि को देखा जाए, जो आवाज़ वहाँ से आती है उसका अनुभव परा से अलग है। जो अनहता चक्रा हार्ट से आती है, माध्यमा से आती है, उसकी आवाज़ बिल्कुल अलग है। और मैं जानता हूँ कि जो माध्यमा की आवाज़ है, अनहता चक्रा की है, उसके आधार पे ही भक्ति योग का कल्याण हुआ है। डिवोशन टू गॉड, जो भी मंत्र आपको ईश्वर के साथ ले जाते हैं, जो अनुभव करते हैं, वो दिल से ही निकलते हैं। उसमें दिल की भावना है, वो माइंड का सेंटर है, दिल का सेंटर है। इसलिए शायद उसे भी हम अहंकार के रूप में या माध्यम के रूप में या उंगली के रूप में काफ़ी रूपों से दिखाया गया है। मगर मैं समझता हूँ कि वो विचारधारा उनकी है जो भक्ति के साथ जुड़े हुए हैं। अब आ जाते हैं कि बैखारी जो विशुद्धि चक्रा है, थ्रोट है, वो शब्दों को कैसे हम दुनिया के सामने पेश करते हैं, उसे वैखारी कहते हैं, जो फोर्थ स्टेज है। आप शब्दों को समझकर उसका उच्चारण, वर्णन करना और दुनिया के सामने पेश करना, वो कितना सत्य है। आप म्यूज़िक से भी सीख सकते हैं, शब्दों से भी सीख सकते हैं, आवाज़ों में। जो शब्द सबके लिए अच्छे हैं वो बहुत मधुर होंगे। वो चीज़ विशुद्धि में या वैखारी में नज़र आती है। मगर ये सब जो चक्रा ये मंत्र हैं, लाउड चौंटिंग भी हो सकती है, शॉर्ट भी हो सकती है, मेंटल भी हो सकती है। मगर मैं जानता हूँ एक पांचवा है, अजपा अजपा मंत्र है, वो कुदरत अंदर ही अंदर हमारे अंदर चलता रहता है, जो हमारी मंत्र को, जैसे मैं हूँ, मेरे लिए जो अजपा जपा मंत्र है वो दुर्गा का मंत्र है। सर्व मंगल मांगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरणाय त्र्यंबिके गौरी नारायणी नमस्तुते। मैं आज भी कभी जब उसे करता हूँ तो मुझे लगता है कि आधा हो चुका है, आधा चल रहा है, क्योंकि ये मेरे मन के साथ ही जुड़ा हुआ है। मगर इमरजेंसी में गायत्री मंत्र ही काम आ जाता है। वो क्यों आता है शायद वो भी मैं समझाने की कोशिश करूँगा। आप इसके देखे थे तो इन सब जो चीज़ें मैंने समझाई हैं उनकी एप्लीकेशन कैसे होती है, उसे कैसे लोग इस्तेमाल करते हैं, प्रयोग करते हैं, लोगों ने किया है। तो मैं यही कहूँगा कि मेरे ये मेरी विचारधारा है, आप सबको मानने की ज़रूरत नहीं है। मगर मैं समझता हूँ कि जो अफ्रीकन सिंगर्स हैं, जब उनकी आवाज़ में जब सुनता हूँ तो मुझे पराविद्या की बात आती है, परा की आवाज़ आती है। वैसे कि वो सांस इतना ले रहे हैं, वो नीचे फाउंडेशन से ऊपर जा रहा है। तो उसके जो म्यूज़िक डांस वगैरह है, तो आप देखेंगे कि आपकी टांगें भी साथ साथ में नाचना शुरू कर देंगी, वो म्यूज़िक वैसा हो जाता है। और जो हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक सिंगर्स हैं वो पाश्यांति से या नाभि चक्र से चलते हैं। और मुझे याद है कि मैंने बचपन में ही देखा था कि हमारे गुरु ने एक सिंगर को समझा रहे थे कि, कि तुमको बहुत अच्छा सीखना है तो आपको सबसे पहले आवाज़ को नीचे ले जाकर नाभि तक ले जाइए, फिर नाभि पे कंसंट्रेट करके फिर गाने की कोशिश कीजिएगा, उसका अंदाज़ ही अलग हो जाएगा, क्योंकि आपका फोकस कहीं ना कहीं पाशांति से या नाभि से चलेगा तो उसमें एक स्पिरिचुअलिटी का टच ही अलग होगा, वो कंटिन्यूटी अलग हो जाएगी, उसमें कोई त्रुटि नहीं आएगी, उसमें हेर फेर नहीं होने वाला है। ये इंडियन क्लासिकल सिंगर में खास करके पाया जाता है। और मैं मानता हूँ कि काफ़ी लोगों को मैंने देखा है, जाना है, वो जहाँ से करते हैं कि आवाज़ में अलग किस्म का मधुर मिलता है। मगर जो डिवोशनल सॉन्ग वाले हैं, वो इंडियन डिवोशनल वाले हैं, वो दिल से ही शुरू करते हैं। मगर जो वेस्टर्न सिंगर्स हैं, आप सुन सकते हैं, ध्यान के साथ सुनेंगे तो उनकी आवाज़ आपको लगेगा कि ये गले से निकल रही है, ये दिल से नहीं है, ये नाभि से नहीं है, ये मूलाधार से नहीं है। इसलिए उनकी आवाज़ में जो भी है वो अलग है। अब हम जब हिंदुस्तान क्लासिकल की बात करते हैं तो हम सा रे गा मा पा दा नी सा सब शब्दों का इस्तेमाल होता है। जो वेस्टर्न म्यूज़िक है उनमें अलग किस्म के शब्दों का इस्तेमाल होता है। शायद इस चीज़ को मैं अनुभव कर पाया हूँ, मगर हर चीज़ की अपनी ही भूमिका है। There is no comparison. मैं समझता हूँ कि सारे के सारे ठीक है, जब तक कि आप अपने आप में उसका अनुभव कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं और यही चीज़ मैं ये भी कहूँगा कि अब हिंदुस्तान में बीज मंत्रों का, सीड मंत्रों का भी एक वर्णन किया गया है, जो कुंडलिनी योग से या तंत्र विद्या के साथ जुड़ा हुआ है। और तंत्र विद्या के तरीके से देखा जाए तो सात बीज मंत्रों का का वर्णन किया है, सात का। और मैं कहूँगा कि वो सात जो हैं वो लाम है, वाम है, राम है, यम है, हम है, ओम है और ओम है। मगर जो मैंने खुद अनुभव किया है कि मेरे हिसाब से अंदर की तरफ चले जाएंगे तो टेन चक्रास हैं, सात नहीं हैं। तो दिन टेन चक्रों का वर्णन करते हुए तो उनकी आवाज़ में थोड़ा सा अंतर तो नहीं है, थोड़ी सी वेरिएशन ज़रूर है, जिसने मुझे शब्दों को या अक्षरों को या मंत्रों को समझने के लिए और भी अनुभव दिया है। अगर मूलाधार चक्र जो गैंग्लियन इम्पार नीचे के पेट में है, उसकी आवाज़ लाम है। शायद यही इसके लिए हिंडोलम और मालकौंस लाम के साथ ही जुड़े हुए हैं। और इसलिए मैं कहता हूँ कि जैसे वेस्टर्न ये अफ्रीकन्स हैं, अगर आपको भारत को देखना है तो मालकौंस या हिंडोलम को लेंगे तो वो लाम से ही शुरू होता है। यही कहने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो है, उसमें पूरी संपूर्णता है। जब स्वाधिष्ठान की बात आती है तो वाम आ जाता है, जिसे मैं कहता हूँ कि वामा मार्ग या रिप्रोडक्शन सेंटर, वो उसके साथ दक्षिण मार्ग के साथ जुड़ा हुआ है, जो दक्षिण की तरफ है। इसकी अपनी ही एक भूमिका है, क्योंकि बिना ओजस के तेजस भी नहीं होने वाला है। वो जिसने स्वाधिष्ठान चक्र में वाम के आधार पर ओजस को बढ़ाया है और ओजस को तेजस पे बदल के बुद्धि को और अस्मिता को और इंट्यूशन को और विज्ञान को, प्रज्ञान को अखंड तक ले गया है, वही असली वाम मार्ग को जानता है।
ये ओजस को बढ़ाना, ओजस को तेजस में बदलना और कुदरत के सुनना ही वाम मार्ग का मार्ग है। लाम पूरी सृष्टि को देता है, वाम को वो ले जाता है। जो नाभि की आवाज़ है वो राम है। अगर आप ध्यान के साथ नाभि पे ही कंसंट्रेट करेंगे, उसके आवाज़ कौन सी आ रही है सुनने की कोशिश करेंगे तो आपको राम ही सुनाई देगा। शायद जो लोग वहाँ से मरते हैं वो यही कहेंगे हे राम। शायद इसलिए कहा जाता है कि राम नाम सत्य है, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की मृत्यु ऑटोमेटिकली होती है तो नाभि से ही होती है। तो वो राम नाम सत्य यही एक चीज़ को परंपरा करती है कि नीचे के जो तीन चक्र हैं वो तो काम करते ही करते हैं, मगर हायर के चक्रस उन लोगों के साथ जो कर्म करते हुए ज्ञान योग और विज्ञान प्रज्ञान से आगे चलते हैं तो वो ऊपर के चक्रों का भी अनुभव कर लेते हैं। मगर तीन चक्रों का अनुभव तो सब में है, सब इंसान में है, इसलिए कुंडली जागृत करने की जरूरत नहीं है। ये तीन चीज़ें हैं। अब आते थे उषा चक्रा जो अपर एब्डोमेन के साथ जुड़ा हुआ है, उसकी आवाज़ यम है और अनहता की आवाज़ भी यम है, कि दोनों एक दूसरे से मिले जुड़े हैं। जब विशुद्धि की तरफ आ जाते हैं तो हम की आवाज़ आ जाती है, हम। और जब अग्नि की तरफ जाएंगे तो वो हम सा, उसमें हम के साथ लग जाता है। जब विज्ञान की तरफ जाएंगे तो ये हम सो हम हम सा, वो ओम की तरफ ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। आप देखिए इन मंत्रों में भी एक परंपरा है कि वो आपको ऊपर की तरफ ले जाएगी। यम हम हमसा सो हम ओम हरि ओम। जैसे फिर प्रज्ञान से ओम आयु में ओ एम नहीं है, बस यही समझाने की। और जो सहस्रार की आवाज़ है वो ओम की तरफ आ जाती है, उसमें तुरिया भी आ जाता है जो कुदरत को आपको आगे ले जाएगा। अगर ये चीज़ समझ आ जाएगी, ये अनुभव आप कर पाएंगे, तो समझिए आप बीज मंत्रों को समझ सकते हैं, अनुभव करके दुनिया के साथ आगे चलने की पूरी कोशिश हो जाएगी। अब आ जाते हैं सप्तस्वरास। अब मैं वेस्टर्न म्यूज़िक की बात नहीं कर रहा हूँ कि मुझे उसमें ज्ञान भी नहीं है और मैं समझना भी चाहता हूँ, मुझे ज़रूरत महसूस नहीं होती है, मगर मैं जानता हूँ कि सप्त स्वरास जो इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक में हैं, सा रे गा मा पा दा नी सा, ये चीज़ महान है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके आधार पे ही जो नॉर्थ इंडियन क्लासिकल म्यूज़िक है, उसे हम हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक कहते हैं, जो दक्षिण भारत का है वो कर्नाटिक क्लासिकल म्यूज़िक है, मगर दोनों एक जैसे हैं, मगर दोनों में एक छोटा सा अंतर है। जब मैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिशियन की बात करता हूँ, जैसे पंडित शिव कुमार शर्मा जी हैं या दूसरे हैं, उनमें एक इनोवेशन की अलग ही परंपरा है। मैंने उनके काफ़ी म्यूज़िक रेंडरिंग को सुना था और हर चीज़ में चाहे वो कोई भी राग कर रहे हों, वो कुंडलिनी जागृत हो जाती थी।
क्यों? उनमें वो क्लासिकल म्यूज़िक, वो म्यूज़िक अलग तरीके से बनाते हैं। वो चीज़ मैंने काफ़ी लोगों में देखी है। मगर जो मेरा पर्सनल अनुभव है, पंडित शिव कुमार शर्मा जी के संतूर म्यूज़िक के साथ बहुत ही क्लासिकल रहा है। मैं आज भी उनको मान्यता समझता हूँ, अपने बड़े भाई की तरह समझता हूँ, आज भी उन्हें मैं गुरु की समझता हूँ, इसमें कोई दो राय नहीं। अब आ जाते हैं कि सात सुरों की बात है, वो इन चक्रों के साथ कैसे जुड़ा हुआ है। जो मूलाधार की आवाज़ है वो सा से शुरू होती है, जो स्वाधिष्ठान है उसमें रे आ जाता है, और जो नाभि चक्र है उसमें गा है, उषा में माँ है, अनहता में माँ है, विशुद्धि में पा है, अजना में दा है, विज्ञान में दा है, प्रज्ञान में नी है, और सहस्रा में आके फिर सा आ जाता है। और ये अगर आप अनुभव कर पाएंगे तो आप हिंदुस्तानी क्लासिकल की म्यूज़िक के आधार पे, भक्ति योग के आधार पे आप कुदरत के साथ जुड़ सकते हैं। चाहे यही हिंदुस्तान की भक्ति योग की परंपरा है, वो म्यूज़िक से ही कुदरत के साथ जुड़ जाते थे। और मैं मानता हूँ मेरे जीवन का आधार भी म्यूज़िक के साथ ही जुड़ा हुआ है। और इसलिए शायद मैंने, मुझे बड़ी खूबसूरती के साथ कहना पड़ता है कि एक पीएचडी स्टूडेंट मेरे पास आया था, उसके लिए मैंने म्यूज़िक बनाया था, उसकी शायद इसकी जिक्र मैं इसमें भी करूँगा। उसके आधार पर जो म्यूज़िक बनाया था, जिसे मैंने DIVYANK ध्वनि के नाम पे दूसरे वीडियो में दिखाया हुआ है, वो इसी सप्तस्वरों के आधार पे ही बनाया गया है, मालकौंस और हिंडोलम के आधार पे ही बनाया गया है, और सितार पे बनाया गया है। और उसको उसकी उसकी रचना कहिए या उसको कंसेप्ट को बनाना या एडिटिंग करने का काम मेरा था, मैं जो रेंडरिंग का काम था मेरे अच्छे निहायत अच्छे दोस्त पंडित जनार्दन मिट्टा जी ने किया है, जो भी पंडित शिव कुमार शर्मा जी ने ही मुझे इंट्रोड्यूस करवाया था। मगर ये भी अपने आप में महान एक म्यूजिशियन हैं, उनकी उनके गानों में जो आनंद है, मैं समझता हूँ कि बहुत ही माननीय भी है, मधुर भी है और इनलाइटनिंग भी है। अब आते हैं कि संस्कृत शब्द, और मैं समझता हूँ मुझे किसी भाषा के साथ कोई खिलाफ नहीं है, मगर मैं जब भाषाओं की बात करता हूँ तो मुझे एक ही भाषा है जो सबसे उत्तम नज़र आती है, चाहे आप उसे संस्कृत कहिए चाहे देवनागरी कहिए, स्क्रिप्ट में देवनागरी कहिए या संस्कृत कहिए। उसमें एक चीज़ है कि जब मैं सोलह वॉल्स की बात करता हूँ, जैसे है अ आ ई ई ले ले रे रे उ ऊ ए ए ओ औ अंग आहा, जो जी सोलह शब्द हैं जी, इनका जो वर्णन है जिस तरीके से है, आप उसमें भी Evolution देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। और मैंने खुद ही एक्सपेरिमेंट किया है कि आ से शुरू करता हूँ तो अ आ ई ई उ ऊ ओ, औ, अंग, आ, ऐसे चलने से मैं से देख सकते हैं कि इस आवाज़ कैसे ही एक एक करके ऊपर अड़ती जा रही है। अगर आगे इस चीज़ में अगर आप देखेंगे, इसमें भी आपको ओम नज़र आ जाएगा। आकार जो है, आकारा अ से शुरू होता है। जब अनहता पे आप क्या रहे हैं, यू पे आ गए हैं। जब आप आगे चल रहे हैं तो जो अंग है, आहा है, मैं वह कहूँ कि वो ओम ही है। म और न के बीच में ज़्यादा अंतर नहीं है। वो ओ से होकर अंग कर आहा कहीं ना कहीं ओम पे आ जाता है। तो वहाँ पे भी आप उसी चीज़ को अनुभव करेंगे। जे भी जो सब समझ के महसूस कर सकता है, वो बॉल के आधार पे भी देखा कि इसमें भी कि सृष्टि का कितना कितनी खूबसूरती के साथ उन्होंने बॉल को बनाया, क्योंकि यही चीज़ आप वाइब्रेशन आपको मंत्रों में काम आती है। अगर इसमें देखा जाए तो आ, यू और म का इस्तेमाल है बस। अब आ जाते हैं कि डिवाइन मंत्रों में भी एक मैथमेटिक्स है। शायद ये चक्रा जो मैंने बनाया था 1995 में या 96 97 में जो इम्प्रोवाइज़ किया है, तो जब अनहता की बात आई थी तो ये शब्द मैंने बनाया था। इसके सेंटर में आप देख सकते हैं लाल डॉट है, वो एक शब्द है, वो डॉट है, वो ज़ीरो है। जब वह एक्सपेंड होता है तो सर्कल स्फीयर बनता है, तो वो एक मंत्र में बन जाता है। वो शायद मैं कहूँगा कि Om as such could be one word, मगर हकीकत में उसके बाद आप देखेंगे एक ट्रायंगल ऊपर की तरफ जा रही है, एक ट्रायंगल नीचे की तरफ जा रही है। जो ऊपर की ट्रायंगल है या नीचे की ट्रायंगल है वो अपने आप में तीन है। वहाँ पे ओम आ जाता है विद शून्य सेंटर में। ट्रायंगल के बीच का जो पार्ट है वो ओम है। जो जो दो ट्रायंगल हैं ऊपर की और नीचे की, वो छः बन जाती हैं। और मैं कहूँगा कि वो ओम नमो शिवाय मंत्रा है। यहाँ शिवजी आ जाते हैं। जो पंचाक्षरी है वो नमो शिवाय है, मगर नमो शिवाय के आगे ओम लगाने से, वो छः में बदलने से आप MANTRA VIDYA के और भी नज़दीक आ जाते हैं। मैं किसी पे कोई बात नहीं कर रहा हूँ, ये मेरा अनुभव है कि ओम नमो शिवाय जब मंत्र आप उच्चारण करते हैं तो आप सृष्टि के साथ जुड़ जाते हैं, छः बजे से बन जाते हैं। जब आगे ऊपर जाएंगे तो बीच में बारह ट्रायंगल्स हैं, बारह कॉर्नर्स हैं, और बारह का मतलब ये है कि ओम श्री वासुदेवाय नमः, ये विष्णु का मंत्र बन जाता है।
जो ओम है वो ब्रह्मा का मंत्र है, नमः शिवाय शिव जी का मंत्र है और वासुदेव नमः वो विष्णु का मंत्र बन जाता है। जब आप उसके आगे जाते हैं तो 24 हैं, वो गायत्री मंत्र के 24 मीटर का है। और उसके आगे जब गायत्री के ऊपर जाते हैं तो महागायत्री आता है तो वो 48 बन जाता है। जब उसके आगे आप जाएंगे तो 96 में जाएंगे तो आप अखंड गायत्री का अनुभव कर पाएंगे। ये भी चीज़ें मैं आपको इसमें समझाने की कोशिश करूँ। आप इसके पीछे देखिए कि एक Ganit Vidya है, 1, 3, 6, 12, 24, 48, 96, एक ही परंपरा चल रही है। यही एक खूबी है कि मंत्रों में भी Ganit Vidya का होना ज़रूरी है अगर आपको कुदरत के साथ जुड़ना है। मगर आप कोई भी करने से वो आपकी इच्छा है। मैं तो सिर्फ अपना अनुभव देख रहा हूँ कि जो मुझे संपूर्ण लगा है, बाकी आपको कौन संपूर्ण लगता है वो आपकी इच्छा है। ये मैं अपना अनुभव दे रहा हूँ, मेरे आधार पे ये इन मंत्रों ने मुझे कुदरत के साथ आसानी से जोड़ दिया है। शायद अखंड गायत्री में गायत्री DIVYANK ही नज़र हुआ है कि उसमें व्याति 10 हैं और ओम 22 हैं। ये भी खूबी आप इसमें देखने वाले हैं। अब आ जाते हैं कि 1974 में मैंने इस सिंबल को बनाया था। मुझे नहीं पता था कि मैं कहीं स्पिरिचुअलिटी की तरफ जा रहा हूँ। ये सिंबल मैंने एक पिक्चर के लिए बनाया था, वो आज भी रिकॉर्ड में है, वो 1974 की बात है। मगर इसमें देखिए कि मैंने किस खूबसूरती से चार हिस्सों में बनाया है। जो ऊपर का पोर्शन आ है और नीचे का यू है और जो सिन है वो म है और ऊपर तुरिया देख सकते हैं। ये भी मांडूक्य उपनिषद इतने सालों के बाद समझाने की कोशिश कर रहे थे। मुझे अनुभव लगता है, मुझे कभी-कभी लगता है कि हम सब जितने भी रीइंकार्नेशन हैं ये सब जान के ही कहें। और मैं जितना ही समझता हूँ कि जो कुदरत के साथ जुड़ा है सारे के सारे वही अनुभव करने वाले हैं। आप कहा जाता है कि ways to spirituality as many a number of people. हाँ, शुरू शाह ऐसे होता है कि अलग-अलग है, मगर अंत की दिशा में सब एक जैसे बन जाते हैं। जब एक जैसे बन जाएंगे ही तो ही आप संपूर्ण अखंडता समझ पाएंगे। शायद इसलिए मैं समझकर DIVYANK तक जाके, क्योंकि मैं ये सब चीज़ें अनुभव कर चुका हूँ। अब आगे चलते हैं। अब जो पहला जो सिंबल मैंने बनाया था नाइनटीन सेवेंटी नाइन्टी फाइव में, वो 1974 का सिंबल है, ये 1995 का सिंबल है। और इससे आप देखिए वही चीज़ है जो गायत्री मंत्र में है, जो ऊपर देख दिखाया था। अब उसे नीचे आप जैसे ओम भी देख सकते हैं, भूर्भुवः स्वः भी देख सकते हैं।
जहाँ पे आके फिर Ganit Vidya, MANTRA VIDYA, Yantra Vidya, Tantra Vidya एक ही तरफ से बढ़ के आ रही है। इस पिक्चर में तंत्र भी है, मंत्र भी है, यंत्र भी है और Ganit Vidya भी है। वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मैं आप फोर्थ एलिमेंट को इसलिए लेके आना चाहता हूँ कि मैं जानता हूँ कि अगर हमें कुदरत के साथ जुड़ना है, we have to be mathematically conclusive. शायद इसलिए मुझे DIVYANK दिया गया है क्योंकि मैं समझता हूँ कि अगर मैं साइंटिस्ट हूँ उसका कंक्लूजन मैथ्स ही हो सकता है, दूसरी कोई भाषा नहीं है। कुदरत ने जो भी बनाया है मैथ के आधार पर बनाया है। हमें संपूर्णता जानती है तो मैथ ही समझा सकती है। शायद Ganit Vidya को मैं इसलिए ऐड कर रहा हूँ क्योंकि इससे ही ज्ञान, विज्ञान, प्रज्ञान अखंडता तक उभर के आता है। अब आ जाते हैं कि इस पिक्चर को, जब पिक्चर है उसमें तीन चीज़ें मैंने दिखाई हैं। जो राइट साइड में है ब्राह्मणी है, विष्णु में वैष्णवी है और लेफ्ट में रुद्राणी है। अब मैं इन तीन चीज़ों को समझाने की कोशिश करता हूँ कि इससे मैंने क्या जानने की कोशिश की है। अब जब मैं समझता हूँ कि भारत में एक परंपरा है कि सुबह सुबह योग आसन प्राणायाम मेडिटेशन करने के बाद आप पानी सूर्य भगवान को दीजिए जब सूर्य की उत्पत्ति होती है, उसका क्या लाभ है। तो उस गायत्री मंत्र को चैंट करते हुए उस गायत्री मंत्र को हम ब्राह्मणी गायत्री कहते हैं। जब हम पूर्व की तरफ देखें सूरज उदय होने की, मगर क्या है, जब सूरज उदय होता है तो जो रोशनी बाहर आती है वो अल्ट्रा वायलेट है, और अल्ट्रा वायलेट लाइट में ही ऑक्सीजन की उत्पत्ति ज़्यादा होती है। उसके आधार पे ही कोलेस्ट्रॉल विटामिन डी थ्री में भी बदल जाता है, जिसके आधार पे ही कैल्शियम की उत्पत्ति ज़्यादा बढ़ सकती है, जिसके आधार पे आपके मसल्स, कोagulation सब संपूर्ण हो जाते हैं। और दिल भी साफ करेगा, क्योंकि दिल में भी वेंट्रिकल सिस्टोल के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी है, सस्टेन करेगा पॉइंट थ्री सेकंड के लिए, मैं समझा चुका हूँ। अब मैं सब चीज़ों को वहाँ पे देख रहा हूँ कि इसका अनुभव दिल पे भी है, मसल्स पे भी है, विटामिन डी थ्री में भी है और ऑक्सीजन के साथ भी जुड़ा हुआ है। और साइंस ने भी देखा है, अगर आप ऑक्सीजन की जो है वो अल्ट्रावायलेट रेट और इंफ्रारेड में ज़्यादा आती है, बीच में नहीं आती है, वो भी मैं दिखा चुका हूँ। अब वो ब्राह्मणी की बात, जो वैष्णवी है बारह बजे नॉर्थ की तरफ देखे, देख के उच्चारण करेंगे तो वो अलग किस्म का अनुभव आपको देगा, मगर वो वाइट रोशनी है, उसमें आप शेडो भी नहीं देख सकते हैं। जो शाम को छः बजे है, आपको पश्चिम की तरफ देख के वही गायत्री मंत्र का उच्चारण करते हुए सूर्य भगवान को नमस्कार कीजिए। पहले आप पानी डाल रहे हैं क्योंकि उसमें ऑक्सीजन आनी चाहिए, और जहाँ पे आप नमस्कार करें, ये धन्यवाद करना चाह रहे हैं कि आपका दिन अच्छा गुजरा है, सब कुछ अच्छा है, अब अंधेरा आने वाला है। आप अंधेरे में जो रोशनी, जो ऑक्सीजन हमें चाहिए, वो प्लांट की बात आ जाती है। जब उस प्लांट की बात आती है तो जो सबसे महत्वपूर्ण प्लांट जो है वो पीपल है, बैनियन ट्री है, फाइकस ट्री पर, जो 24 आवर्स ऑक्सीजन देता है। मगर जो कुछ ऐसे भी प्लांट है जैसे एलोवेरा वेरा है, जो रात में भी अंधेरे में भी ऑक्सीजन देते हैं। ये सब चीज़ें ज्ञान आपको उस तरफ ले जाएगा कि कैसे आपको संपूर्ण बनना है। आप इसको आगे ले जाते हुए हम और समझने की कोशिश करते हैं। अब मांडूक्य उपनिषद को मैं आप लेके आना चाहता हूँ कि मांडूक्य उपनिषद में ओम का उच्चारण कैसे किया है, ताकि इसे अगर हम समझ लेंगे तो हम सृष्टि के हर मंत्रों को आसानी से समझ पाएंगे। आप मांडूक्य उपनिषद में ओम का ही उच्चारण है, इसके अलावा कुछ नहीं है। अगर मांडूक्य उपनिषद देखें तो उसकी उसकी शुरुआत में ही ओम ही है। ए यू एम इति इतात अक्षरम इदम सर्वम। अब वही स्टेटमेंट ही कह देता है कि ओम ही एक ऐसा शब्द है वो सबसे उत्तम है। वो स्टेटमेंट ही अपने आप में ये दिखा देता है कि the greatest syllabus is Om only. इतना स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट मैंने कहीं और दूसरे में नहीं देखा है, ये शुरुआत में ही दिखा देते हैं। इसका मतलब कि ओमनीपोटेंट, ओमनीसिएंट, ओमनी प्रेजेंट जो शब्द है वो ओम है, वही पास्ट है, वही प्रेजेंट है, वही फ्यूचर है। और जो भी है तीन चीज़ों में जुड़ा हुआ है, वही तीन चीज़ जो हैं वो ओंकारा में नज़र आती हैं। वो ओंकारा शब्द का इस्तेमाल करके वही चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ जो मैं दिखा रहा हूँ। जो सिंबल है वो ओम है, मैनिफेस्टेड पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर है, इसमें अनमैनिफेस्टेड मैनिफेस्टेड सारी चीज़ें इसी में ही हैं। जिसने अनुभव ओम को अपने जिस्म में अनुभव कर लिया है वो समझिए कि संपूर्ण बन जाएगा। ये इसके लिए इसको ग्रेटेस्ट महामंत्रा भी कहा जाता है, प्रज्ञान भी कहा जाता है, प्रणव भी कहा जा सकता है, और हर शब्दों में सबसे ज़्यादा मंत्र हो। और यहाँ पे मैं ये भी दिखाने की चाहूँगा कि ये ओम का जो शब्द है जो मैंने जाना है वो ये है, मांडू के सबसे ज़्यादा ऐसा है, आकारा सात शब्दों में है, युकारा सात में है, माँ सात में है और तुरिया एक है। वो मैथमेटिक्स देखने से मुझे और भी समझ आ गई है कि हमें मैथमेटिकली कंक्लूजन आज की बात नहीं, हम शुरू से ही कर रहे हैं। अब मैं दुनिया को बताता हूँ कि वेस्टर्न को ज़ीरो के बारे में ज्ञान नहीं है, वो समझते थे कि ये आर्यभट्टा जब ब्रह्मगुप्ता ने दिया है, मगर मैं जानता हूँ कि Akhand Bharat के जो ब्राह्मण हैं उनको शुरू से पता है कि MANTRA VIDYA शुरू ही ज़ीरो से ही है, डॉट से ही हुआ, सृष्टि के निर्माण से पहले से शुरू हुई है। तो हमारी जो ज़ीरो के बाद एक दो तीन उसमें से निकले हैं, ज़ीरो बाद में नहीं आया है, किसी ने इन्वेंट नहीं किया है। द ग्रेटेस्ट डिस्कवरी जो डॉट है जिससे सब शुरू, सृष्टि शुरू हुई है, वही ज़ीरो है। जो शब्द भी है उसी से निकले हुए हैं, वही ओम की फॉर्म में है, वही अनमैनिफेस्टेड, वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। उसी में DIVYANK है, उसी में तत्वम असि है। अब यही जो मंत्र हैं जिनके मायने अलग-अलग तरीके से लोगों ने दिए हैं, मगर उन सब के पीछे मैं DIVYANK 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 ही देखता हूँ। अब आ जाते हैं कि जो पहला दूसरा वर्स है उसमें ओम जो सिलेबस है उसे ब्रह्मा के साथ जोड़ा गया है। अब मैं वही पुरानी बात आ गई ना, आ की जो बात है वो पूर्ण मंत्र है, मगर उसका जो आ, आ का पार्ट है वो ब्रह्मा के साथ जुड़ा हुआ है, जो आत्मा के साथ जुड़ा हुआ है, वो मूलाधार चक्र में है। उसके चार हिस्से हैं, जैसे मूलाधार के भी चार हैं। ये पुराना सिलेबस है और मैंने जो बनाया वो भी चार का ही है, चाहे वही स्वास्तिक भी है। तो ओम को रिप्रेजेंट की ब्रह्मा को है और वही आत्मा है। ये सब चीज़ दूसरे वर्ष में नज़र आ जाती है। ब्रह्मा, आत्मा और परमात्मा, वही कहीं से वही से। अब आगे चलते हैं। जो तीसरा वर्ष है वो जागृता, अब हमने अनुभव कर लिया है। मैं कहता हूँ कि सात साल तक कुछ नहीं कीजिए, आत्मा से ही दुनिया को देखिए। उसके बाद पढ़ना शुरू करेंगे तो जागृत स्थिति में आएँगे चौदह साल के लिए। तो आपकी एजुकेशन आत्मा से शुरू होनी चाहिए, ओम के साथ शुरू होनी चाहिए। ज्ञान में वो अखंडता आ जाएगी। तो वेकिंग स्टेज में आप बाहर की दुनिया को देखने वाले हैं और बाहर की दुनिया के इसके सात लिम्स हैं, जहाँ पे आ के सात की बात आ जाती है। जो आ है उसके सात हिस्से हैं, यू के भी सात हैं और माँ के भी सात हैं। ये सात यहीं पे शुरू हो गए हैं। मगर जो नाइनटीन फेसेस क्या हैं शायद मैं आज तक समझ नहीं पाया हूँ। जिस दिन समझूँगा उसके विषय में मैं बात करूँगा। इट एक्सप्रेसेस, ये ग्रॉस फिजिकल मैटर को दिखाते हैं। फर्स्ट स्टेट अवेयरनेस है जिसे हम बाहर की दुनिया को देखते हैं। जागरूकता वेकिंग स्टेट में है, यही है। अब उस इंफॉर्मेशन को मैंने अपने दोस्तों के साथ जब मैं मेडिकल कॉलेज में था वो पिक्चर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम कैसे ओम के साथ चलते थे। और जो लेफ्ट साइड में पे देख रहे हैं मेरे दोस्त हैं, इस्लामिक बिलीव भी करते हैं, वो आमीन कहते थे, मैं ओम कहता था। और ज्यूज उसे शैलोम कहते हैं और क्रिश्चियंस उसे आमीन कहते हैं और सिख उसे ओंकारा के नाम से जानते हैं। और ये सारे शब्द एक जैसे ही हैं, उसमें कोई अंतर नहीं है।
मेरे और अब्दुल के बीच में भी आमीन शब्द का बहुत इस्तेमाल करते थे, ऐसा ही होगा, वही ओम है। मैं ओम भी कहता था, आमीन भी कहता था, आमीन भी कहता हूँ, शलोम भी कहता हूँ। मुझे सारे शब्द एक जैसे ही लगते हैं कि सब में वही प्रेम भरा हुआ है। यही मैं दुनिया को दिखाना चाहता हूँ कि सब धर्मों में ओम का इस्तेमाल हुआ है, चाहे आमीन हो, चाहे अमीन हो, चाहे शलोम हो, चाहे ओम हो, या ओम हो, या ओंकारा हो, काफ़ी शब्द एक जैसे ही हैं, उनकी आवाज़ एक ही विचारधारा की है। अब आते हैं चौथे स्टेज के ड्रीमिंग स्टेज में जब आते हैं तो आप अंदर की दुनिया को देखते हैं और जो अंदर की दुनिया में ही आपको अंदर का अनुभव होगा। इसके भी सात हिस्से हैं, जैसे वो नाइन फेसेस हैं। इसमें सटल लाइट आपको नज़र आने वाली है, अंदर की रोशनी आप देखने वाले हैं। और ये भी मैंने अनुभव किया है कि जब अंतरात्मा वेंट्रिकल्स में आ गई है तो वो अंदर ही अंदर मुझे दस डायमेंशन को दिखाती है। जब बाहरी की दुनिया है उसमें लोग तीन ही देखते हैं, लेंथ, ब्रेथ और डेप्थ को देखा जाता है। मगर जब अंदर की तरफ ड्रीम में आ जाते हैं तो आप दस दिशाओं को देख सकते हैं। ये अनुभव वही कर सकता है जिससे ड्रीम में फुल अवेयरनेस होती है। वही चीज़ मैं फोर्थ में दिखाई गई है, कितनी खूबसूरती के साथ दिखाया गया है। मैं मानता हूँ कि जिन्होंने भी मांडूक्य उपनिषद को लिखा है वो बहुत अनुभवी थे। शब्दों का बहुत बड़ा इस्तेमाल, उच्चारण बहुत बढ़िया है। एक एक शब्द अपने आप में मंत्रों की तरह है। अब आगे चलते हैं। आप पांचवें वर्ष में जो स्टेज आती है वो डीप स्लीप की आ जाती है। पहली जो वेकिंग कॉन्शियसनेस एक्सटर्नल वर्ल्ड को देख रहे हैं, जब ड्रीम है तो इंटरनल वर्ल्ड को देख रहे हैं। जब पांचवें वर्ष में सुषुप्ता जब डीप स्लीप में आ जाते हैं, वो आपको बिल्कुल अंधेरे की तरफ ले जाएगा, सृष्टि के पास ले जाएगा। Where one being fast asleep, सो रहे हैं तो आपकी कोई ना इच्छा होती है, कोई ज़रूरत कुछ नहीं होती है, आप कुदरत के साथ जुड़ जाते हैं। ये जो दैविक परंपरा है वो डीप स्लीप में है। शायद इसलिए मैं कहता हूँ कि जो आराम से सोता है, डीप सोता है, कोई कोनो कोनो खबर नहीं है, जब उठते हैं तो आपको एक ही है, सच्चित कंठ का अनुभव होता है, क्योंकि उसमें ही आपको आत्मा का अनुभव हो जाता है। आप उसकी रोशनी ब्रह्मा के रूप में भी करते हैं, ड्रीमिंग में भी करते हैं और डीप में भी। आत्मा जब उभर के आ जाती है तो आपको ज्ञान हो जाता है। ये पांचवें तक का है। आप जब आगे जाते हैं तो वो आपको और भी आगे ले जाता है, जहाँ पे जो चीज़ सबसे ऊपर उभर के आती है, सबसे आगे है। This is omnipresent, lord of everything, omnipresent है, विजडम ऑफ एवरीथिंग, ओमनीसिएंट है, नॉलेज ऑफ एवरीथिंग। जो भी चीज़ें हैं वो कुदरत के उससे आती है, वो कहीं ना कहीं तुरिया के साथ जुड़ी हुई हैं। ये ही मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ।
आप साथ में आते हैं तो आप जो फोर्थ स्टेट ऑफ विजडम उभर के आ जाती है। पहले में जागृता है, फिर ड्रीम है, उसके बाद जब जो तीनों मिल के आते हैं तो वो ही उसमें आपको पूरा अनुभव दे देती हैं, वही सर्वम है। मगर उसके बाद आप आगे जाते हैं तो आप बियॉन्ड चले जाते हैं। तो fourth state wisdom is self which is beyond the reach of sight, word, cognition, जहाँ पे आप पांच सृष्टियों से आगे देखना शुरू कर देते हैं। ये आदमी आदमी नहीं देख सकता है, मगर जो कुदरत के साथ जुड़ा है वो अनुभव कर पाएगा, शायद उसे ही तुरिया कहा जाता है। एंड वो जो नाइन स्टेज है वो तुरिया का शब्द इसमें है, वही शिवम है, वही संतम है, वही चतुर्थ है, वो चार शब्दों से बना है। सो आत्मा है, सो विज्ञान है, सो ही अद्वैतम है। यही सब चीज़ कोट इन कोट आप एक तुरिया में ही देखते हैं। वही ज्ञान देती है, वही विज्ञान देती है। उसी स्टेज में आप अब इसमें अगर आ को साथ में देखें, यू को साथ में देखें, माँ को साथ में देखें, और जे एट कहता है ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी वन चाहता है, वही फर्स्ट क्रिएट ऑफ क्रिएशन है, वही ब्रह्मा है, वही कुदरत के साथ आपको अनुभव देगा। वो उनके लिए ओम ही काफ़ी है। शायद ये भी कहा जाता है कि गायत्री मंत्र को समझने पे काम भी ब्रह्मा जी ने किया था। उन्होंने बताया था कि तत्व का मतलब भूर भवा स्वावी है। उसके बाद इसी में से ओम निकल के आता है, ये भी ब्रह्मा जी के नाम से ही बताया गया है। मैं इतना ही मानता हूँ कि यही जीवन का सत्य है। अब आते हैं आठवें पे। अब जो इसके बाद जब चल जाते हैं तो सिलेबस जो उभर के आता है वो अपने आप में पहला जो शब्द है उसके आगे है। इसका एलिमेंटल फॉर्म क्या है, तो जिसमें तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया है, वो क्या है? आकारा है, युकारा है, मकारा है। ये तीन शब्दों का लास्ट में आप देख सकते हैं, आकारा, युकारा, मकारा। ये तीन शब्द हैं वो अपने आप में जागरूकता, ड्रीम और डीप स्लीप को निकाल के लाते हैं। तो आप भी देखिए उन्होंने किस खूबसूरती के साथ शब्दों का उच्चारण करके आपको एक एक करके अखंडता की उस तरफ लेके आए हैं, जिसके बीच में आप अंत में ओम तत्सत है, तत् यहीं पे भी आ गया है। मीन वो डिवाइन एनर्जी है। डिवाइन का सबसे जो सत्य है वही ओम है। अब मैं वही लेकर आ रहा हूँ कि जो तत्व है उसका मतलब डिवाइन नेचर, कुदरत है, वही सत्य है, वही ओम है, वही ट्रुथ है। वो कितनी खूबसूरती से वहाँ पे लेके आ गए हैं। मैं समझता हूँ कि यही दुनिया की सबसे खूब वैज्ञानिक ज्ञानिक परंपरा रही है जो हमें कुदरत के साथ ले जाती है।
अब आ जाते हैं कि जब अजागरूकता स्टेज में जो शब्द उभर के आता है वो वेकिंग कॉन्शियसनेस में आ का है। आप इसमें आ का आ का शब्द का इस्तेमाल हो गया है, अकारा आ है। यही जीवन का सत्य है। और हम भी जानते हैं, हम जो बच्चा भी पैदा होता है तो पहला जो शब्द इस्तेमाल करता है वो आ है और अम्मा के साथ जुड़ा हुआ है। उसका, उसकी जो कर्ता धर्ता है वो माँ ही है, चाहे वो कैसे भी हो, आ से ही शुरू होता है, वही ओम भी वहीं से शुरू होता है। इस शुरुआत ही वहीं से होती है। जो उसको आ को समझ लेगा उसका देह बिल्कुल संपूर्ण होगा, वो कुदरत के साथ जुड़ा हुआ, उसे किसी किस्म की कोई दुविधा नहीं होगी। ये आ के साथ जुड़ा हुआ है। अब आ जाते हैं दूसरे पार्ट में, जो तेजस की बात होती है, ड्रीमिंग की बात होती है, वो यू के साथ जुड़ा हुआ है, युकारा के साथ जुड़ा हुआ है। आप इसमें देख रहे हैं युकारा है पहली लाइन में ही, स्वप्न स्थापना तेजस युकारा ही है। आप जिसका रिजल्ट ये है कि जिसके बाद वो एक कॉन्शियसनेस उभरना शुरू हो जाती है, उसमें आप एसेंशन भी देख सकते हैं, रेवोल्यूशन भी देखते हैं, एग्जाल्टेशन भी देखते हैं। आप कुदरत के साथ इसमें ही कुंडलिनी योग का अनुभव शुरू हो जाता है कि कुंडलिनी जो सोती है वो मूलाधार चक्र में सोती है। जब उसके उठ के हार्ट की तरफ चलते ऊपर जाएगी, वही युकारा ही एक इन्वोल्यूशन स्टेज से रेवोल्यूशन और Evolution को आगे लेके जाता है। वही आपको ब्राह्मण कुदरत के साथ जोड़ देगा। यही चीज़ समझाने की इसमें कोशिश की गई है। अब आगे आते हैं कि ग्यारहवें में आप आ से शुरू हुए हैं, आकारा से शुरू हुए हैं, युकारा से शुरू हो गया, तो अब आप मकारा की तरफ आ जाएंगे। आप ऊपर देखेंगे सुषुप्ता, सुषुप्ता डीप स्लीप है। स्थान में जो ज्ञान है वो मकारा का है, वो तृतीय स्टेज है। क्या शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, आप उसको देखा जाए तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे ही पूरा अनुभव हो जाता है। इसका मतलब जो सात चक्रों की लोग बात करते हैं, मैं दस चक्रों की बात करूँ क्योंकि मैं मकारा को समझता हूँ। मैंने दिमाग के अंदर ही वो प्रज्ञान को पा लिया है, क्योंकि मैं अंदर से पूरे दिमाग के साथ जुड़ा हुआ हूँ, थिंकिंग ब्रेन को जानता हूँ, पहचानता हूँ। शायद इसलिए मैं पूरे दिमाग में एट हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी आंखें खोल करके पहले, शायद ये दुनिया में किसी और ने इंसान ने नहीं किया है, शायद क्यों मैं कर पाया हूँ, तो इसलिए शायद कुदरत ने मुझे DIVYANK दिया है, क्योंकि मेरी सोच अखंडता के साथ जुड़ी ही, संपूर्णता के साथ जुड़ी है। यही मैं समझाने की कोशिश, और मैं इतना ही जानता हूँ कि हम सब इंसान एक जैसे ही हैं, हमारी सोच ही हमें उस तरफ ले जाएगी। अगर हमारी नीयत अच्छी है, नीतियाँ अच्छी होंगी, नतीजे अच्छे होंगे। सबसे पहले हमें नीयत बनानी चाहिए कि हमें अखंडता आनी चाहिए, हमें संपूर्ण बनना है। जब हम संपूर्णता की तरफ नहीं जाएंगे तो हम अखंडता को महसूस नहीं कर पाएंगे। ये ग्यारहवीं नज़र में बड़े साफ शब्दों में नज़र आ जाता है कि आप वहाँ पे आपको विज्ञान, प्रज्ञान, अखंडता उभर के आ जाएगी।
अब आते हैं आखिरी शब्द पे, जो अंत में आप देखेंगे जो फोर्थ स्टेट ऑफ विजडम है, इसमें कोई एलिमेंट नहीं है। जैसे मैंने कहा वो सात और सात और ट्वेंटी वन में एलिमेंट्स हैं, मगर तुरीय में एलिमेंट नहीं है, वो एम्प्टी स्टेज है। Is the mind beyond the fluctuations, वो शून्य के बाद है, मगर वो उसमें सब वो चीज़ें हैं जो बाकी चीज़ों में है, उसमें सब एसेंस है, आकाशभूता है, वो आकाशभूता की तरफ आपको ले जाएगा। इसमें इस, इस शब्द को उसमें कोई डुअलिटी नहीं है, सब कुछ एक जैसा होता है। तीनों जिसे इसमें ही रिजॉल्व हो जाते हैं, सब कुछ ओंकारा इसमें आ जाता है, उसके साथ ही इंसान कुदरत के साथ या आत्मा के साथ जुड़ जाता है। तो ओम से ही आप आत्मा के साथ जुड़ जाते हैं, ये हीलियम फोर के साथ जुड़ जाते हैं, अदिति के साथ जुड़ सकते हैं, कुंडलिनी के साथ जुड़ सकते हैं। तो उसने बता दिया कि अगर आपको कुंडलिनी तक ही जाना है, आप ओम का ही उच्चारण करेंगे तो आपको अनुभव हो जाएगा। मगर मेरा मानना है वो अनुभव आपके लिए अच्छा है, आप सच्चित आनंद करें, भक्ति योग के आधार पर करें, बहुत बढ़िया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मगर जहाँ तक मेरा जीवन का साथ है, मैं कर्मयोगी भी हूँ, भक्ति भी है, ज्ञान भी है और सिद्धि भी है और अखंडता भी है। अगर आपको सब चाहिए तो आपको हर ज्ञान को सिक्सटी फोर आर्ट को जानना पहचानना समझ आ जाएगा। फिर वही चीज़ आप हर चीज़ में देखने वाले हैं। जिनको जो अपना अनुभव ही चाहिए उनके लिए ओम ही काफ़ी है, जिनको गायत्री मंत्र चाहिए वही काफ़ी है। तो हर इंसान अपनी तरफ से, मगर मेरी कोशिश ये है कि मुझे गणित तक भी जानना है, वो जानना है जिसके आधार पर मैं जन्मों जन्मों तक अखंडता के साथ आगे बढ़ पाऊँ। ये खूबी कहीं ना कहीं ओंकार में मुझे नजर आई है। अब आगे चलते हैं। अब इससे मैं अखंड गायत्री का Evolution कैसे हुआ था, अब उसके विषय में हम बात करेंगे। जैसे ऋग्वेद में कहा गया है कि तत्सवि तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्, उसका पूरा शुरू ही तत् से ही हुआ है, उसके बाद सवितुर है, उसके बाद वरेण्यम है। ये ज्ञान इसमें भूर्भुवः स्वा और ओम तीन चार शब्दों का इस्तेमाल नहीं हुआ है। ये पहला है मंडला टेन में ऋग्वेद का गायत्री मंत्र तत् से शुरू होता है। यही मैंने समझने की कोशिश की है। जब हम तत्व को समझते हैं तो मैं समझ सकते तत्वमसि मैं ईश्वर की तरह नहीं है, वो अहम ब्रह्मास्मि है। मगर इसमें क्या है, तत्वमसि में जो है कि कुदरत जो है उसके और कुदरत की हर चीज़ सब एक जैसी है, वो स्टेटमेंट है। सारी कुदरत की बनाई हुई चीज़ें एक जैसी हैं। ब्रह्मांड और पिंडांड में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि जो ब्रह्मांड और ब्रह्मांड का अंतर नहीं है वही तत्व है। शायद इसलिए मैं DIVYANK तक जा पाया हूँ। मुझे पूरा विश्वास है मैं कुदरत की तरह हूँ, वो कुदरत की तरह परफेक्ट बन सकता हूँ। जब ये आप ये महसूस नहीं कि जितने भी देवी देवताएं हैं सारे मेरे अंदर ही हैं, मुझे अंदर ही अनुभव करके उन सबको जानना है, तो शायद इसलिए मैं वेद को, उपनिषद को, पुराणों को और सारे धर्मों को, सारे ज्ञान को, विज्ञान को समझ पाया हूँ, क्योंकि मैंने अनुभव अपने जिस्म में किया हुआ है। वो अनुभव ज़रूरी है। और जितनी भी जो परंपरा दिखाई गई कि ये देवी देवता ये हैं वो हैं, वो आपके अंदर ही हैं। वो आप अनुभव करेंगे तो समझ पाएंगे, अगर अनुभव जिसमें नहीं करेंगे तो कभी नहीं समझ पाएंगे। शायद मैंने अनुभव किया है इसलिए शायद मेरे लिए आसान है। मेरी जो इनिशिएशन में भी वो महसूस किया था जो आज तक किसी ने नहीं किया है, क्योंकि मैं अंदर ही से जुड़ा हूँ, अंदर से ही बाहर दुनिया को देख रहा हूँ। मैं बाहर को दुनिया से कन्फ्यूजन में नहीं, रिलेटिव वर्ल्ड से नहीं देख रहा हूँ, अखंडता से देख रहा हूँ, इसलिए संपूर्णता आ जाती है। अब यजुर्वेद में तत् से पहले भूर्भुवः स्वः का इस्तेमाल किया है, क्योंकि यही कहा जाता है कि लॉर्ड ब्रह्मा ने जब तत् पे विचारण किया था तो उनमें भूर्भुवः नजर आया था, उसने यजुर्वेद में वो चीज़ दिखाई गई है। अब आ जाते हैं कि जे भूर्भुवः स्वः ये 21 पार्ट्स हैं वही दिखाने की कोशिश किया। जो ब्रह्मलोक है वो 22 लेवल का है, जिसमें ब्रह्म अंक उभर के आ जाता है। 22 बाई 21 इसी में है। अब जब उसके बाद ब्रह्मा जी ने उच्चारण किया था कि जो तत् से भूर्भुवः स्वः है और भूर्भुवः स्वः में ही ओम है, वही मांडूक्य उपनिषद दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि ओम में भूर भी है, भुवा भी है, स्वा भी है, मगर उसके बाद जो तुरिया भी है उसमें, जो तुरिया का अनुभव ओम में कर जाता है तो वो 22 वन के जाता है। तो उसमें के आधार पे आप गायत्री मंत्र को आसानी से समझ सकते हैं। शायद मैंने इसलिए समझा है क्योंकि मैं शब्दों को जानता हूँ, अक्षरों को जानता हूँ, शब्दों को जानता हूँ, उसकी विचारधारा को जानता हूँ, अनुभव कर पाता हूँ। क्योंकि मैं अनुभव कर पाता हूँ, उसी से उच्चारण करता हूँ, शायद इसलिए मैं अपने जिस्म के साथ और कुदरत के साथ खुलेआम जुड़ा हुआ हूँ। अब आ जाते हैं कि गायत्री मंत्र में जब सब चीज़ें मैंने दिखाई हैं और ये भी बता दिया है कि जो सुबह का है वो छः बजे पूर्व की तरफ देखिए, अल्ट्रावायलेट लाइट को देखिए, ऑक्सीजन मिलेगी, विटामिन डी मिलेगी, संपूर्णता आएगी। शाम में भी विटामिन ए मिलेगा, ऑक्सीजन मिलेगी, सब कुछ है। कितना अनुभव इन सब चीज़ों में। अब आगे चलते हैं तो महानारायणी उपनिषद में महागायत्री मंत्र का उच्चारण किया है, जहाँ पे सात व्याति आ जाती हैं। ओम के आगे ही सात व्याति हैं। ओम भूर, ओम भुवा, ओम स्वा, ओम महा, ओम जना, ओम तपा सत्यम। इसमें वो सात चक्रों की बात करती है जो तंत्र विद्या में लोग साथ दिखते हैं। ये तंत्र विद्या के उस विषय हैं जिसमें सात चीज़ें हैं बस। और वहाँ पे जब मैं आता हूँ, क्योंकि कुदरत की हर चीज़ जो है वो सात हिस्सों में ही बनी है।
अगर सेल मेम्ब्रेन में देखेंगे तो तीन हिस्से हैं, सेल मेम्ब्रेन है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियस है। मगर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप देखेंगे सेल मेम्ब्रेन भी सात हिस्सों की है, साइटोप्लाज्म सात ऑर्गेनल्स हैं और न्यूक्लियस भी सात हिस्सों में है। यही सात जो परंपरा है वही सात को अनुभव बना देती है, इसलिए उसे मिस्टिक नंबर भी कहा जाता है। One divided by seven is point one four two eight five seven. वहाँ पे गणित पे आ जाएगा तो आप समझ सकते हैं वहाँ छः शब्द आ जाते हैं, मगर तीन छः नौ उसमें नहीं है। ये भी सात की खूबी है, जो भी इसके आधार पे मैं Ganit Vidya को अच्छे तरीके से समझ पाया हूँ। जो महागायत्री में ये सात है, उसके बाद भू गायत्री मंत्र वही आ जाता जो दूसरा मंत्र है। उसके बाद अंत में ओम अपो ज्योति रसोमृतम ब्रह्मा भूर्भुवः स्वा ओम, ये आखिर आखिर शब्द में फिर उसी चीज़ को रिपीट किया जाता है रीइंफोर्स करने के लिए। पहला वो Evolution की तरफ जाता है, दूसरा रीइंफोर्समेंट की तरफ जाता है, मगर ये सात शब्दों तक ही है। ये तो गणित के सात शब्दों तक ही सीमित है। अब आगे चलते हैं। अखंड गायत्री मंत्र को मेरी आत्मा ने मुझे बनाने के लिए कहा था कि तुम उसे अब दस लेवल पे ले जाओ। ओम भूर, ओम भुवा, ओम स्वा, ओम महा, ओम जना, ओम तपा। ये छह वही हैं जो उनमें हैं। मगर उसके बाद सत्यम के बीच में तीन और शब्दों का इस्तेमाल हो जाता है, ओम ज्ञान, ओम विज्ञान और प्रज्ञान। शायद क्योंकि वो विचारधारा सात शब्दों में है, वो फिलोसफिकल है, सात के साथ जुड़ा है। मगर आप मुझे फिलोसफी से मैथमेटिकल साइंस की तरफ ले जा रहे हैं, अज्ञान टू ज्ञान टू विज्ञान टू प्रज्ञान टू अखंडता की तरफ जा रहे हैं, तो वो अंदर ही अंदर एक मैथमेटिक्स उभर के आता है, वो दस में है, आप उसको देख लीजिए। उसके बाद ओम तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्, वही मंत्र है। मगर अंत में फिर ओम के साथ जो परंपरा है वो अलग तरीके से मुझे दिखाई गई थी। जो पहला ओम है वो भूर के साथ जुड़ा हुआ है, भूमि के साथ जुड़ा हुआ है। दूसरा जो ओम है वो वाह, वो अंतरिक्ष के साथ जुड़ा हुआ है। ये इसमें Evolution को देखिए। उसके बाद ओम के बाद स्वा सात हेवन के साथ जुड़ा हुआ है। उसके बाद ही रोशनी नजर आती है। जिन शब्दों में आपने ब्रह्मा को देख लिया था, ट्वेंटी टू बाई ट्वेंटी वन को देख लिया है, वो ओम आपको ज्योति की तरफ ले जाएगा जो अपने आप में आकाश कोश है। मगर उसके बाद जब नीचे शुरू होने जाता है तो वो वायु आ जाती है, हवा, वायु में। उसके बाद अमृता आ जाती है, वो रोशनी है। उसी में ओम में आदि पराशक्ति का अनुभव कर सकते हैं, एसेंस का अनुभव कर सकते हैं, ब्लिस का कर सकते हैं, गायत्री का कर सकते हैं, अदिति का कर सकते हैं, जीवात्मा का कर सकते हैं। फिर आके ओम पे आ जाएगा। जो नीचे से ऊपर गया था, ऊपर से नीचे आके, जैसे मैं कहता हूँ कि चक्रास भी जो बैक साइड के हैं वो असेंडिंग है, मूलाधार से सहस्रार। मगर जो बाद में आते हैं, ऊपर से नीचे आते हैं, जिसमें वो असेंशन और डिसेंशन दोनों ही टेन स्टेजेस में है। शायद मैंने अनुभव किया है तो मैं इसे समझ सकता हूँ, इसलिए दुनिया को भी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये अगर अब अनुभव हो जाएगा और अगर आप ध्यान के साथ डीप ब्रेथ लेके ओम का उच्चारण करेंगे तो आप देखेंगे कि वो नीचे से शुरू होकर चेस्ट से होते हुए पूरे जिस्म को आपको हिला देगा, आप में वो संपूर्णता ले आएगा। तो उसके बाद अगर आप वो संपूर्णता आने के बाद अगर आप भूर का इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने आप को भूमि के साथ करेंगे। जब उसके बाद दूसरे स्टेज में ओम का उच्चारण करने के बाद भुआ कहेंगे तो आप अंतरिक्ष के साथ जुड़ जाएंगे। उसके बाद अगर आप ओम का उच्चारण करके स्वा कहेंगे तो आप स्वर्ग के साथ जुड़ जाएंगे। उसके बाद जब ओम के साथ चढ़ेंगे तो आप महाब्रह्मांड के साथ जुड़ जाएंगे। उसके बाद जाएंगे तो आपको पूरा ज्ञान होना शुरू हो जाएगी। उसकी तपस्या और भी आगे जाएगी, ज्ञान और भी आगे ले जाएगा, विज्ञान और भी ऊपर ले जाएगा, प्रज्ञान और भी ऊपर ले जाके और सत्य में आप जाके DIVYANK के पास आ जाएंगे। तो आप खुद ही मन सकते कि आपको ओम का उच्चारण मूलाधार से एक एक करके दस चक्रों में करेंगे तो आप अंदर ही अंदर सारे दस चक्रों का अनुभव भी कर पाएंगे और उसमें भी आप अदिति को भी समझ जाएंगे जो अंतरात्मा है, जो गायत्री है वो ब्रह्मांड और स्पाइरल गैलेक्सी की माता है जिसमें नियॉन ट्वेंटी वन है। मगर उसके बाद महाग्रंथि का जो है आदि पराशक्ति, जिस सबको आप समझ जाएंगे तो सारा ज्ञान विज्ञान प्रज्ञान अखंडता आपके साथ हो जाएगी। ये मेरा अनुभव ही मैं दिखा रहा हूँ कि मैंने कैसे अनुभव किया है। और मैं जानता हूँ कि दूसरे भी कर सकते हैं क्योंकि मुझ में और दूसरों में कोई अंतर नहीं है। और मैं समझता कि हम आज के लिए इतना ही काफ़ी है। तो आगे इस स्टेज में जो भी मैंने अभी तक पढ़ा है सारे का सारा इसी में है। इसी में मंत्र भी है, इसी में यंत्र भी है, इसी में तंत्र भी है, इसी में Ganit Vidya है, इसी में सब कुछ है। जो इसने अनुभव कर लिया वो मॉडर्न साइंस को भी समझ आएगा और वेस्टर्न साइंस को भी समझ आएगा और सृष्टि को भी समझ आएगा, कुदरत को नए तरीके से देख जाए। और यही चीज़ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मुझे लगता है कि आज के लिए इतना ही काफ़ी है। Thank you very much.